HARE KRISHNA सभी को। बच्चों आज की वीडियो हमारे पास होने वाली है CLASS 11 के बच्चों के लिए। इस वीडियो में हम करेंगे चैप्टर नंबर 11 p-block, जो कि फोकस कर रहा है आपके TERM 2 को एग्जामिनेशन को देखते हुए। इस वीडियो में हमने इंक्लूड किया है आपके most important subjective based question जो कि p-block में आपके लिए बन सकते हैं TERM 2 के लिए। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए बच्चों यहाँ पे स्टार्ट करते हैं 1 मार्क क्वेश्चन। इससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि पहले हम करेंगे 1 मार्क क्वेश्चन, फिर 2 मार्क्स क्वेश्चन, फिर 3 मार्क्स और एंड में हम करेंगे 5 मार्क्स के क्वेश्चन। उससे भी पहले हम पहले ये देख लेते हैं कि आपके TERM 2 में जो p-block chapter आपका आ रहा है उसमें क्या-क्या कौन-कौन सी चीज़ें आपकी आ रही हैं। तो p-block में आपके दो ग्रुप आ रहे हैं, ग्रुप 13 और ग्रुप 14। इसी यही दो ग्रुप आपके लिए क्लास 11th में इंक्लूड किए गए हैं। ग्रुप नंबर 15, 16, 17, 18, ये सारे हमारे पास 12th क्लास में आपको मिलेंगे। तो ये जो टॉपिक हमारे पास ये दिए गए हैं सिर्फ हमें यही पढ़ना है और इसके अकॉर्डिंग ही आपके लिए क्वेश्चन बनाए गए हैं। इससे फालतू कोई भी जो टॉपिक है वो उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन इंक्लूड नहीं किए गए हैं। तो आप भी बिल्कुल ध्यान रखिए, टू द पॉइंट अभी पढ़े, टाइम बहुत कम है। अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 आपकी स्क्रीन पे ये रहा। Name the element of a group 13 which form only covalent compound. Group 13 में वो कौन सा एलिमेंट है जो कि सिर्फ कोवेलेंट कंपाउंड ही बनाता है? तो इसका आंसर हमारे पास होने वाला है बोरोन। क्या हमारे पास इसका आंसर होने वाला है बोरोन। ये होता क्यों है? तो due to the small size of boron and very high ionization enthalpy, ये दो कारण हमारे पास आते हैं जिससे ये कोवेलेंट बॉन्ड हमारे पास बनाता है और इसी को हम बोलते हैं क्या? तो फजान रूल। जाके आप देख भी सकते हो, बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल हमारे पास आता है फजान रूल। अब बढ़ते हैं हम अपने सेकंड क्वेश्चन के ऊपर। Why the atomic radii of gallium is less than aluminium. Gallium का हमारे पास जो एटॉमिक रेडियाई होता है वो कम होता है as compare to aluminium. But अगर हम यहाँ पे देखें तो बैगन, बैगन, आलू, गाजर, इन थैला, यहाँ पे हमारे पास एल्यूमिनियम हमारे पहले आ रहा है और उसके बाद हमारे पास गैलियम आ रहा है। तो कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग तो हमारे पास ये होना चाहिए कि इसका एटॉमिक रेडियस ज़्यादा होना चाहिए, बट यहाँ पे एक एक्सेप्शन आता है। क्या आता है? इसका एक्सेप्शन इसमें छुपा हुआ है इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में। तो यहाँ पे हम देखें, बस ये तीन एक मार्क्स का क्वेश्चन है, बड़ा वो समझा दे रहा हूँ मैं। एल्यूमिनियम का हमारे पास 13 यहाँ पे नंबर आता है एटॉमिक नंबर, तो इसका electronic configuration one S two, two S two, two P six, three S two और थ्री पी वन हमारे पास आ जाता है। बात करें इसके नेक्स्ट की, तो यहाँ पे हमारे पास गैलियम का हमारे पास आता है 31, इसका हमारे पास आर्गन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, उसके बाद हमारे पास थ्री डी टेन, फिर हमारे पास फोर एस टू और फोर पी वन हमारे पास ये होता है इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो जो ये हमारे पास थ्री डी टेन में हमारे पास जो इलेक्ट्रॉन है, ये जो डी ऑर्बिटल जो आता है वो पुअर शील्डिंग इफेक्ट दिखाता है। इसी के कारण जो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन है उसमें इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा होने के कारण जो साइज हमारे पास है इलेक्ट्रॉन को वो और अट्रैक्ट करता है, और साइज जो हमारे पास गैलियम का है वो बहुत ही छोटा हो जाता है एज कंपेयर टू एल्यूमिनियम। तो यहाँ पे हम लिखेंगे इसका आंसर में हम लिख सकते हैं this is because of d orbital is highly diffuse offer poor shielding effect. यहाँ पे हमारे पास क्या है, this is because, this is because poor, poor shielding, poor shielding effect, poor shielding effect of d orbital, d orbital in gallium. ये हमारे पास हो गया इसका आंसर। अब बात करते हैं यहाँ पे हमारे पास question number 3, aluminium form A L F six but boron does not form B F six. तो यहाँ पे इसका आंसर हमारे पास जो आप लिखोगे वो लिखोगे due to absence of d orbital in boron. यहाँ पे आप आंसर क्या लिखोगे, due to, due to absence, due to absence of d orbital, d orbital in boron. ये तो आपका आंसर हो गया एक मार्क्स के लिए। अब समझो ऐसा हमारे पास हो क्यों रहा है। तो बात करें एल्यूमिनियम के, हमारे पास डी ऑर्बिटल हमारे पास आ जाता है, बट इसकी हम बात करें तो, अ, बोरोन में, बोरोन में हमारे पास डी ऑर्बिटल हमारे पास नहीं होता, इसमें सिर्फ हमारे पास एस और हमारे पास पी आता है। तो इसका हमारे पास एक ऑर्बिटल और इसका हमारे पास तीन ऑर्बिटल हमारे पास, तो यही हमारे पास के मैक्सिमम होते हैं जो कि 1 2 3 4 हमारे पास शो कर सकता है इसकी कोवैलेंसी। और एल्यूमिनियम हमारे पास डी ऑर्बिटल आता है इसलिए अपनी कोवैलेंसी एक्सटेंड कर लेता है। ये हमारे पास इसका आंसर हो गया। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ, mention the type of hybridization of boron in B two S six. तो इसका आंसर आप लिख दोगे डायरेक्टली एस पी थ्री, क्योंकि सब में हमारे पास बी टू एस सिक्स हमारे पास बी एच थ्री का डाइमर है, बी, बी एच थ्री का हमारे पास डाइमर है, और इसमें हमारे पास सिर्फ होता है सिंगल बॉन्ड। सिंगल बॉन्ड जहाँ पे आएगा वहाँ पे हमारे पास S P three hybridization state आने वाला है। एक मार्क्स का क्वेश्चन है, ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत है नहीं। अब हमारे पास आ गया 2 मार्क्स क्वेश्चन। तो इसमें पहला क्वेश्चन हमारे पास है draw the structure of diborane. अगर आप चैप्टर नंबर 11 p-block कर रहे हो तो आपको डाइबोरेन 100% पढ़ना है। Paper exam point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है डाइबोरेन का। इससे पहला क्वेश्चन हमारे पास जिसमें मैंने बताया था बी टू एस सिक्स का हाइब्रिडाइजेशन, तो बी टू एस सिक्स को हम बोलते हैं डाइबोरेन। क्या डाइबोरेन के बोलते हैं? बी टू एस सिक्स को ही हम बोलते हैं डाइबोरेन। अब यहाँ पे हमारे पास जो यहाँ पे स्ट्रक्चर बनता है वो हमारे पास एक बी हमारे पास यहाँ पे, अब ये हमारे पास अटैच होते हैं हाइड्रोजन से, ये हमारे पास आ गया हाइड्रोजन से हमारे पास अटैच होता है, यहाँ पे हमारे पास आ गया फिर ये बी, और फिर हमारे पास ये हाइड्रोजन से हमारे पास अटैच होते हैं, ये हाइड्रोजन से, ये हाइड्रोजन से, हर जगह हमारे पास सिग्मा बॉन्ड हमारे पास आ गया। इसी के लिए इसका हाइब्रिडाइजेशन होता है एस पी थ्री। क्लियर। अगर आपको डाइबोरेन का स्ट्रक्चर बनाने के लिए आया तो सिर्फ ये बना देना, इसको बनाना बॉन्ड ही बोलते हैं, बहुत ही अलग-अलग नाम से भी जाना जाता है। डाइबोरेन का ये मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है।
पेपर में आपको एक मार्क्स में या फिर दो मार्क्स में आपको बनाने के लिए आ सकता है। अब बढ़ते हैं यहाँ पे हमारे पास question number seven, write the balance chemical equation for B F three plus L I H. इसमें हमारे में बनता है डाइबोरेन। जब भी हम क्या बी एफ थ्री और एल आई एच को रिएक्ट करते हैं तो यहाँ पे हमारे पे बनता है बी टू एच सिक्स बनेगा हमारे पास, और साथ में हमारे बनता है L I F lithium fluoride, जिसके छः मॉलिक्यूल हमारे पास आते हैं। इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पे हमारे पास छः और यहाँ से हमारे पास दो बी है तो यहाँ पे हमारे पास दो लगा दो, ये आपका हो गया बैलेंस इक्वेशन। नेक्स्ट हमारे पास जब डाइबोरेन रिएक्ट करता है एन एच थ्री से तो हमारे पे बनता है B three N three H six, साथ में हमारे पास एच टू का लिबरेशन होता है जो कि बारह मॉलिक्यूल यहाँ पे हमारे पास आ जाते हैं। इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पे दो लगा दो और एन हमारे पास छः, यहाँ से हमारे पास तीन तीन छः, तो यहाँ पे हमारे पास छः लगा दो, और हमारे पास बी टू छः है तो यहाँ पे हमारे पास कितना तीन लगा दो, आपका हो गया ये बैलेंस इक्वेशन। क्लियर। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। Give the reason for the following. इसके लिए हमारे पास रीजन क्या आ सकता है, तो पहला हमारे पास है B F three act as a Lewis weak Lewis acid. तो यहाँ पे हम बात करें बी एफ थ्री, तो यहाँ पे लुईस एसिड की डेफिनेशन हमारे पास किसमें, तो इक्विलिब्रियम चैप्टर में। इसको लुईस एसिड क्यों बोलते हैं कि लुईस ने डिफाइन किया था। यहाँ पे हमारे पास जो बोरोन है जो कि कंपाउंड बना रहा है बी एफ थ्री, इसमें छह ही इलेक्ट्रॉन है, इसके वैलेंस शेल में हमारे पास छह इलेक्ट्रॉन है, इसी के लिए इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर सकता है, इलेक्ट्रॉन पेयर को एक्सेप्ट कर सकता है, इसी के लिए बोलते हैं इसको लुईस एसिड। आई होप आपको ये क्लियर हो रहा होगा। आंसर अगर हम लिखेंगे, आंसर हम लिखेंगे फर्स्ट का, तो यहाँ पे हम लिखेंगे boron, boron atom in B F three has, has only, has only six electron in its valence, it valence shell, it valence shell and hence it is capable, capable of, capable of accepting, accepting a pair of electron, a pair, a pair of electron to complete, to complete it octet. Clear, ये हमारे पास हो गया इसका आंसर। अब बात करते हैं यहाँ पे हमारे पास सेकंड इसका क्या है, तो boron can not show covalency more than four. Boron का हमारे पास जो कोवेलेंसी है वो चार से ज़्यादा हमारे पास क्यों नहीं होता, तो इसका आप आंसर लिखोगे due to, due to absence, due to absence of d orbital, या फिर यहाँ पे आप लिख सकते हो क्या, तो boron, boron Boron only, uh, boron only consist, consist, consist of S and P orbital. ये भी हमारे पास आंसर ठीक हुआ, ये भी हमारे पास आंसर ठीक हुआ। इसी के लिए हमारे पास जो उसकी कोवेलेंसी है वो 4 से ज़्यादा हमारे पास नहीं जाती। क्लियर है? बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ। अकाउंट द फॉलोइंग। अब पहला हमारे पास आ गया CO2 is gas while SiO2 is solid at room temperature. यहाँ पे इसको आप आंसर यहाँ पर लिख सकते हो। आंसर ए हमारे पास इसका क्या होगा, ये हमारे पास होता है due to because CO2, CO2 contain, CO2 contain C double bond O, uh, but, but SiO2, SiO2 doesn't, doesn't contain, doesn't contain S double bond, uh, S double bond O bond. इसी के लिए हमारे पास ये सॉलिड फॉर्म में होता है और CO2 हमारे पास क्या तो गैस की फॉर्म में प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट हमारे पास है आंसर नंबर बी। अगर हम लिखें आंसर हम बी लिखें यहाँ पे तो solid CO2 is known as dry ice. इसको क्यों बोलते हैं, तो because it never leave a wet spot when it disappear. जब भी हमारे पास CO2 डिसअपियर होता है तो यहाँ पे हमारे पास जैसे पानी एक, अ, वेट स्पॉट छोड़ देता है, वैसे हमारे पास CO2 एक वेट स्पॉट नहीं छोड़ता, इसी के लिए इसको बोलते हैं ड्राई आइस। क्लियर है? तो यहाँ पे हम लिखेंगे because, because, because it never, it never leaves, it never leaves behind, it never leave behind a wet, a wet spot when it disappear, disappears. यहाँ पे हमारे पास ये आ गया। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ। Suggest a reason as to why CO2 is poisonous. ये तो हमने बहुत बार पढ़ लिया भैया, CO2 पॉइजनस हमारे पास क्यों मानी जाती है, तो CO2 कार्बन मोनोऑक्साइड जो आपके ब्लड में हीमोग्लोबिन है जो ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है, उससे कंबाइन होके उसकी कैरिंग कैपेसिटी को कम कर देता है। इसी के लिए जो आपका ब्लड है वो ऑक्सीजन को कैरी नहीं करता, और अगर ऑक्सीजन को कैरी नहीं कर रहा तो आपके बॉडी में ऑक्सीजन कमी हो जाएगी और आप टैब बोल जाओगे। तो इसी के लिए हमारे पास CO2 poisonous is nature होता है। तो यहाँ पे आप लिखोगे, लिखोगे क्या, बिकॉज, बिकॉज इट, इट हमारे पास क्या, carbon monoxide, because it combine, because it combines, combines with haemoglobin, haemoglobin, haemoglobin in our blood, in our blood, in our blood and, it decrease it decrease the oxygen, it decrease the oxygen carrying capacity, capacity of blood. और इसी के लिए ये क्या होता है, तो पॉइजनस इन नेचर होता है। अब बढ़ते हैं यहाँ पे 3 मार्क्स क्वेश्चन के ऊपर। इसके लिए क्वेश्चन नंबर 11 हमारे पास आ गया, list 2 important property in which boron is differ. हमें बोरोन की वो दो प्रॉपर्टी बतानी है जिससे वो बाकी मेंबर से डिफर है। And, uh, from the rest of a member of a group mention the main reason for the difference. और हमें ये भी बताना है कि जो उसका डिफरेंस आया है वो क्यों है। तो इसका आंसर हम लिख सकते हैं, यहाँ पे हमारे पास इसका आंसर आया है, ये डिफरेंट प्रॉपर्टी हमारे पास क्या है, तो बोरोन प्रॉपर्टी की बात करें, प्रॉपर्टी की बात करें हमारे पास, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि वो पहला तो हमारे पास वो नॉन मेटल है, boron is a non metal element. दूसरा हमारे पास यहाँ पे लिख सकते हैं कि bad, bad conductor, bad conductor of electricity भी हमारे पास ये आ गया। तो दो प्रॉपर्टी, दो प्रॉपर्टी तो हमारे पास ये आ गई। अब इसका रीज़न अगर पूछें कि ये रीज़न हमारे पास क्या-क्या इसका आ सकता है, ये, अ, ऐसी प्रॉपर्टी क्यों डिफर शो कर रहा है, तो पहला यहाँ पे हमारे पास इसके लिए आएगा due to small size, due to small, due to small size. Next की बात करें यहाँ पे हमारे पास तो हम लिख सकते हैं ड्यू टू हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। क्या है, due to, due to high electronegativity, यहाँ पे हमारे पास एक रीज़न ये भी आ जाएगा। थर्ड की बात करेंगे यहाँ पे तो हमारे पास आएगा absence, absence of D, absence of D orbital, ये हमारे पास रीज़न आ गया। और हमारे पास जो प्रॉपर्टी डिफर जो कर रही है, डिफर जो प्रॉपर्टी कर रही है वो हमारे पास ये हो गया, एक तो वो नॉन मेटल है, बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, क्यों है, तो due to small size, high electronegativity, और तीसरा हमारे पास है एब्सेंस ऑफ डी ऑर्बिटल। जब भी पेपर में आपके क्वेश्चन आ जाए कि why boron is showing anomalous property in group 13, तो ये तीनों पॉइंट आप अगर आपने वहां भी चिपका दिए तो आपके 2 मार्क्स पक्के हो जाएंगे। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ, select the member of group 14। अब ये चार कंडीशन हमें दी गई है, हमें बताना है कि ये कौन कौन, अ, ग्रुप 14 में कौन कौन से मेंबर ये फॉर्म कर रहे हैं। Form the most acidic dioxide. अब यहाँ पे हमारे पास हमें बताना है कि 14 ग्रुप में कौन, कौन सबसे ज़्यादा एसिडिक डाइऑक्साइड बनाता है, तो इसका आंसर तो हमारे पास होता है CO2। क्यों? क्योंकि हमारे पास acidic character of oxide decreases down the group. Down the group अगर हम आएंगे तो एसिडिक कैरेक्टर डाइऑक्साइड का डिक्रीज होगा। नेक्स्ट हमारे पास is commonly found in plus two oxidation state, तो ये हमारे पास होता है क्या, लेड। ये हमारे पास होता है लेड, हमारे पास ये होता है इसका oxidation state down the group plus two हमारे पास आता है, इसको बोलते हैं, मतलब इस, जो प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट आ रहा है इसे हम बोलेंगे due to inert pair effect. क्या, due to inert pair effect हमारे पास लेड का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू आता है, ना कि प्लस फोर।
नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास लास्ट है यूज एज अ सेमीकंडक्टर, तो इसका हमारे पास सिलिकॉन, सिलिकॉन और जर्मेनियम दोनों हमारे पास आंसर है, क्योंकि यही दोनों कंपाउंड है जो कि सेमीकंडक्टर की तरह एज अ यूज होते हैं और ये दोनों हमारे पास होते हैं मेटलॉइड। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। What are allotropes? Sketch the structure of two allotrope of carbon namely called diamond and graphite. हमें इन दोनों के एलोट्रोपिक फॉर्म, फॉर्म भी यहाँ पे ड्रॉ करना है। तो पहले तो हम ये जानते हैं कि एलोट्रॉप्स हमारे पास होते क्या हैं। तो एक ही एलिमेंट के जब एक से ज़्यादा स्टेट में हमारे पास कंपाउंड पाए जाते हैं और उनका क्या फिजिकल, ध्यान से सुनना, फिजिकल प्रॉपर्टी डिफर करता है बट केमिकल प्रॉपर्टी हमारे पास सेम होता है, तो उसको बोलते हैं हम एलोट्रॉप्स। आंसर भी हम यहाँ पे लिखेंगे, एलोट्रॉप को हम डिफाइन करेंगे। एलोट्रॉप्स, एलोट्रॉप्स हमारे पास होते क्या हैं, तो the existence, the existence, the existence of an, of an element, of an element in more than, in more than one form, more than one form, more than one form, having more than one form, having the same, having the same chemical, having the same chemical property, chemical property, but different, but different, different physical, different physical property. ये हमारे पास हो गया एलोट्रॉप का डेफिनेशन। एग्जाम्पल हमारे पास दिया गया है, ये हमारे पास जो डायमंड हमारे पास, तो ग्रेफाइट हमारे पास है, ये दोनों एलोट्रॉप है कार्बन के, है तो कार्बन, बट हमारे पास जो इसका जो, अ, स्ट्रक्चर हमारे पास आता है वो हमारे पास डिफरेंट आता है। यहाँ से हम देखते हैं ये हमारे पास का ये रहा स्ट्रक्चर, डायमंड का स्ट्रक्चर हमारे पास ये वाला है और ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर हमारे पास ये वाला है। देख सकते हो ग्रेफाइट में हमारे पास जो ये एक इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे ध्यान से देखो, एक इलेक्ट्रॉन हमारे पास ये क्या होता है, वैकेंट, अ, जो हमारे पास फ्री इलेक्ट्रॉन बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन, फ्री इलेक्ट्रॉन, जो कि यही इलेक्ट्रॉन है जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कराता है। इसी कारण हमारे पास जो ग्रेफाइट है वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है और डायमंड हमारे पास बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। तो ये दोनों स्ट्रक्चर आप बना सकते हो वहाँ पे पेपर में। बढ़ते हैं अब यहाँ पे हमारे पास आ गया 5 मार्क्स क्वेश्चन। इसके लिए हमारे पास क्वेश्चन नंबर 14, compare the general trend in a following property of a element. अब यहाँ पे हमें बताना है कि इसमें क्या-क्या जनरल ट्रेंड हमारे पास आ रहे हैं। तो पहला हमारे पास आ गया एटॉमिक, इसको जरा यहाँ पे ऐसे कर लिया जाए। अब यहाँ से हमारे पास पहला आ गया, पहला हमारे पास आ गया एटॉमिक साइज, पहला हमारे पास आ गया ए, हमारे पास आ गया एटॉमिक साइज।
अब थर्टीन ग्रुप में हमारे पास एटॉमिक साइज कैसे कैसे डिफर करता है, तो थर्टीन ग्रुप में सबसे छोटा हमारे पास होता है बोरोन। क्या सबसे छोटा हमारे पास होता है? बोरोन। उससे छोटा हमारे पास होता है गैलियम, बट यहाँ पे हम दिखाएंगे, यहाँ पे हमारे पास एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम हमारे पास आता है बड़ा, ड्यू टू क्या, due to poor shielding effect of d orbital in gallium, ठीक है। और इससे बड़ा हमारे पास होता है इंडियम, और फिर हमारे पास होता है थैलियम, ठीक है। इसके अंदर हमारे पास आ गया थैलियम, क्लियर। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करें फोर्टीन ग्रुप में, फोर्टीन ग्रुप में हमारे पास कोई भी यहाँ पर ज़्यादा डिफरेंस है नहीं, कार्बन, फिर हमारे पास सिलिकॉन, फिर हमारे पास जर्मेनियम, फिर हमारे पास टिन, और फिर हमारे पास लेड हमारे पास आ गया। ये तो हमारे पास हो गया क्या, general trend in according to the atomic size. उसके बाद यहाँ पे हम देखते हैं बी, बी हमारे पास है आयोनाइजेशन इंथैल्पी। तो थर्टीन ग्रुप में, थर्टीन ग्रुप में हम अगर बात करें आयोनाइजेशन इंथैल्पी की, तो सबसे कम आयोनाइजेशन इंथैल्पी हमारे पास होती है इंडियम की। किसकी? ये हमारे पास इंडियम की। फिर हमारे पास आता है, उससे ज़्यादा हमारे पास होता है एल्यूमिनियम का, फिर हमारे पास गैलियम, फिर हमारे पास क्या तो, अ, थैलियम, फिर हमारे पास थैलियम, फिर हमारे पास थैलियम, फिर हमारे पास क्या आ गया बोरोन। तो सबसे ज़्यादा हमारे पास आयोनाइजेशन एंथैल्पी होता है यहाँ पे बोरोन का। बात करें फोर्टीन ग्रुप में, फोर्टीन ग्रुप में हमारे पास सबसे ज़्यादा होता है कार्बन का। किसका सबसे ज़्यादा होता है हमारे पास? कार्बन का। फिर हमारे पास सिलिकॉन, फिर हमारे पास जर्मेनियम, फिर हमारे पास टिन, फिर हमारे पास क्या लेड। तो इसमें हमारे पास सीधा डाउन द ग्रुप, इसमें हमारे पास क्या डाउन द ग्रुप हमारे पास जो आयोनाइजेशन एंथैल्पी है वो डिक्रीज होती है। ये बहुत ही हमारे पास सिंपल है। अब बात करते हैं यहाँ पे हमारे पास मेटलिक कैरेक्टर की, तो यहाँ से हमारे पास आ गया मेटलिक कैरेक्टर। सी हमारे पास है मेटलिक ग्रुप कैरेक्टर। तो ग्रुप थर्टीन में हमारे पास जो मेटलिक कैरेक्टर है ग्रुप थर्टीन में हमारे पास क्या होता है, increase, increase from, increase from boron to aluminium, aluminium boron से एल्यूमिनियम तक तो हमारे बढ़ता है, then, then decreases, then decreases from, decreases from aluminium, aluminium to thallium, aluminium to thallium, फिर ये डिक्रीज होता है। अब बात करते हैं ग्रुप फोर्टीन की। ग्रुप फोर्टीन की तो डाउन द ग्रुप हमारे पास क्या इंक्रीज होता है, increases, increases down the group, clear. अब बात करते हैं यहाँ पे हमारे पास, अब बात करते हैं यहाँ पे हमारे पास, आ, डी हमारे पास आ गया ऑक्सीडेशन स्टेट। तो ग्रुप थर्टीन में, ग्रुप थर्टीन में हमारे पास जो उसका ऑक्सीडेशन स्टेट होता है वो जनरली प्लस थ्री होता है, but down the group, but down the group हमारे पास प्लस वन भी हो जाता है due to inert pair effect. उसके बाद यहाँ पे हम बात करें, उसके बाद यहाँ पे हम बात करें ग्रुप फोर्टीन की, ग्रुप फोर्टीन ग्रुप 14 की, तो यहाँ पे हमारे पास क्या प्लस फोर होता है, but down the group, down the group plus two भी हमारे पास देखा गया है। क्यों? Due to inert pair effect. तो ये हमारे पास ग्रुप 13 के होते हैं प्लस थ्री और प्लस वन। ग्रुप 14 का हमारे पास, ग्रुप 14 यहाँ पे लिखना भूल गया, ग्रुप 14 का हमारे पास होता है प्लस फोर और प्लस टू। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे आ चुका है E, nature of, nature of halide. तो यहाँ पे ग्रुप 13 की बात करूँ, ग्रुप 13 का, ग्रुप 13 का तो ये बनाते हैं हमारे पास ट्राई हेलाइड का, ट्राई हेलाइड का और डाउन द ग्रुप हमारे पास मोनो हेलाइड भी हमारे पास बनाते हैं। उसके बाद करो बात करें हम ग्रुप 14 का, ग्रुप 14 का तो यहाँ पे हमारे पास टेट्रा हेलाइड, टेट्रा हेलाइड और डाउन द ग्रुप हमारे पास क्या डाई हेलाइड का देखा गया है। क्यों? क्योंकि due to inert pair effect हमारे पास डाउन द ग्रुप दो oxidation state plus two oxidation state कम हो जाता है। ये हमारे पास हो गया पूरा कंपैरिजन। अब बात करते हैं यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन नंबर 15, explain the formation of water gas और प्रोड्यूसर गैस। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है भैया, वाटर गैस और प्रोड्यूसर गैस दोनों में से एक तो आपके पेपर में पक्का आएगा। आंसर यहाँ पे देखते हैं, पहला हमारे पास क्या होता है वाटर गैस, पहला हमारे पास होता है वाटर गैस। वाटर गैस हमारे पास क्या होता था, मिक्सचर ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड और H2 को बोलते हैं क्या, वाटर गैस। ये हमारे बनता है कार्बन को जब हम H2O से रिएक्ट करवाते हैं, टेम्परेचर हमारे पास 473 डिग्री केल्विन हमारे पास होता है, तो ये बनता है हमारे पास क्या, कार्बन मोनोऑक्साइड और हमारे पास H2। इसी को बोलते हैं हम वाटर, इसी को बोलते हैं वाटर गैस। दूसरा हमारे पास है, दूसरा हमारे पास आ गया क्या, प्रोड्यूसर गैस। प्रोड्यूसर गैस ये हमारे पास मिक्सचर होता है किसका, तो ये होता है हमारे पास कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन का मिक्सचर हमारे पास होता है, इसको बोलते हैं हम प्रोड्यूसर गैस। ये बनता है जब हम कार्बन को हम रिएक्ट करवाते हैं एयर से, किससे, एयर से, तो यहाँ से हमारे पास ये बनता है कार्बन मोनोऑक्साइड, साथ में हमारे पास फोर एन एच टू, इसको बोलते हैं हम क्या, तो इसको बोल देते हैं हम प्रोड्यूसर गैस। अब बात करते हैं यहाँ पे हमारे पास इन दो रिएक्शन की। यहाँ से हमारे पास इसमें जो ये एक्स क्या आएगा और नेक्स्ट हमारे पास एक्स के बाद वाई हमारे पास क्या बनने वाला है, हमें वो बताना है। तो रिएक्शन हम थोड़ा नीचे लिख लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास पहला, पहला हमारे पास आ गया N A two B four O seven, जब रिएक्ट कर रहा है टू एच सी एल से और हमारे पास फाइव एच टू ओ हमारे पास दिया गया है, तो बनता है हमारे पास टू एन ए सी एल, साथ में हमारे पास जो ये एक्स है वो बनता है बोरिक एसिड। क्या बनता है हमारे पास, बोरिक एसिड। ये बनता है एच थ्री बी ओ थ्री, ये हमारे पास चार मॉलिक्यूल इसको बनते हैं, इसको हम बोलते हैं बोरिक एसिड। क्या बोलते हैं इसको, बोरिक एसिड यहाँ पे बोला जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास यही जो हमारे पास ये एक्स है, इसी को हम करते हैं हीट। यहाँ पे हमारे पास जो नेक्स्ट दिया गया है, यहाँ पे हर जगह हमारे पास हीट है, यहाँ पे हमारे पास हर जगह हीट किया गया है। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ गया, जब हम बोरिक एसिड को, जब हम बोरिक एसिड को H three बी ओ थ्री को हम हीट करते हैं तो यहाँ पे बनता है हमारे पास एच बी ओ टू, और जब हम इसको फिर से हीट करते हैं तो यहाँ पे हमारे बनता है क्या, B two O three. B two O three साथ में बनता है हमारे पास एच टू ओ, जिसको हम बोलते हैं बोरिक ट्राई ऑक्साइड। क्या बोलते हैं, बोरिक ट्राई ऑक्साइड। तो ये हमारे पास एच टू ओ माइनस हो गया, तो ये हमारे पास आ गया वाई, ये हमारे पास आ गया एक्स। ये आपको रिएक्शन याद करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे हमारे पास पी ब्लॉक के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बन सकते थे मैं आपके लिए ले आया हूँ। नेक्स्ट वीडियो हमारे पास होने वाली है most important question for hydrocarbon. Hydrocarbon का जो वेटेज है वो बहुत ही ज़्यादा है और सब्जेक्टिव में तो हमारे बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर बनता है ये हाइड्रोकार्बन। तो नेक्स्ट वीडियो का वेट करो, जल्दी हमारे पास नेक्स्ट वीडियो एक या दो दिन में अपलोड हो जाएगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक HARE KRISHNA।
If you like this video, please subscribe our YouTube channel, share with your friends and also follow us on Instagram. Hare Krishna.